सभी दर्शकों को जय जिनेन्द्र। आगरा शहर का नाम लेने पर हमारे मस्तिष्क में ताजमहल का नजारा स्वतः ही आने लगता है। अगर हम इतिहास के पन्ने को पलट कर देखें तो आप ये जान पाएंगे कि उत्तर प्रदेश का ये शहर मुगल सल्तनत की राजधानी रही है। इससे ये तो स्पष्ट है कि आगरा मध्यकालीन भारत का एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर रहा होगा, राजनीतिक और व्यापारिक दोनों ही दृष्टि से। पर यह शहर जैन धार्मिक गतिविधियों का भी केंद्र रहा है, जहां दिगंबर और श्वेतांबर जैन धर्म की ये दोनों ही शाखाओं की कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाएं घटित हुई हैं। जानकर आश्चर्य हो रहा होगा, पर आज इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ आगरा से Mr. Shreyansh Jain जुड़े हैं। मैं उनका स्वागत करता हूं Jain Talks के इस मंच के ऊपर, और आज के सेशन की शुरुआत मैं आपको उनका संक्षिप्त में परिचय देना चाहूंगा। आगरा में पले बड़े Shreyansh Jain दिल्ली विश्वविद्यालय के रामजस कॉलेज से इकोनॉमिक्स में बीए कर रहे हैं। वो हमारे एक होनहार छात्र होने के साथ ही उनकी रुचि जैन धर्म, विशेषकर जैन दर्शन और इतिहास में रही है। वे historical India dot O R G नाम की जो वेबसाइट है उसके एक फाउंडर हैं और जैन धर्म के मूल आगमों में उत्तराध्ययन, नंदी सूत्र, ज्ञाता धर्म कथा, उपासक दशांग आदि कई ग्रंथों का अध्ययन इन्होंने इस अल्प आयु में ही कर लिया है और भगवती सूत्र आदि ग्रंथों का भी अध्ययन कर रहे हैं। जैन धर्म से संबंधित कई कार्यक्रमों में भाग लेने वाले श्रेयांश बताते हैं कि उनकी जैन धर्म में रुचि उनके पारिवारिक माहौल और बचपन के संस्कारों से आई है। जैन धर्म के इतिहास को विश्व मंच पर उजागर करने का लक्ष्य लिए Shreyansh Jain Dharma की प्राचीनता और धरोहर पर शोध कर इस पर किताब लिखने के लिए इच्छुक है। Shreyansh Jain Talks के इस मंच के ऊपर आ, सबसे कम उम्र वाले वक्ताओं में से एक है। आ, हम कह सकते हैं कि Jain Talks के इस मंच के ऊपर सबसे यंगेस्ट स्पीकर, और आज वो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। सो मैं आज Jain Talks के एक सौ इक्कीसवें सेशन में श्रेयांश जी आपका स्वागत करता हूं और आपसे अनुरोध करता हूं कि आज के सेशन का प्रारंभ करें।
जय जिनेन्द्र। सबसे पहले आ, मैं Jain Talks को और Jain Foundation को धन्यवाद देना चाहूँगा जिन्होंने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी और मंगलाचरण के साथ आ, इस शो का प्रारंभ करते हैं। वीर सर्वसुरासुरेन्द्र महितो वीर बुधा संश्रितो वीरेण अभिहत स्वकर्म निचयो वीराय नित्यं नमः। मोक्षमार्गस्य नेतारां भेतारां कर्म भूभृतां ज्ञातारां सर्वतत्त्वानां वंदे तप्तगुण लब्धय। मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। नील भाई स्क्रीन विजिबल है?
जी जी श्रेयांश।
आप सभी का Jain Talks के इस प्लेटफॉर्म पर फिर से एक बार स्वागत करता हूँ। आगरा का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले ताजमहल आता है, बट आगरा का जो इतिहास है वो अगर हम किसी भी दृष्टिकोण से देखें तो केवल ताजमहल तक ही सीमित नहीं है, और भी कई सारी चीजें सिर्फ एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से नहीं, हेरिटेज साइट्स के रूप में भी अगर हम देखें तो आगरा में कई सारी चीजें हैं जो देखने योग्य हैं। तो इस सेशन का मेन उद्देश्य ऐसी साइट्स के बारे में और आगरा की जो अननोन हिस्ट्री है उसके बारे में कुछ तथ्यों को उजागर करना है। सबसे पहले मैं आचार्य विमल सागर जी का धन्यवाद करता हूँ क्योंकि उन्होंने मेरे को इस विषय में मेरी जो रुचि है उनके कारण ही वो इतनी बढ़ी। और दूसरा श्री दुष्यंत जी लोढ़ा जिन्होंने इस पूरी प्रेजेंटेशन को बनाने में और सारे के सारे तथ्यों को इकट्ठा करने में मेरी बहुत मदद करी। इस पूरे सेशन को हम आ, ने कुछ पार्ट्स में डिवाइड करा है जिससे कोई भी पॉइंट छूटे ना। तो basically we will start with the historicity of तो जो मथुरा हमेशा से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट रहा। ज्योग्राफिकली देखें तो ये जो अपना भारत देश है इसके ये सेंटर में लाई करने वाला एरिया है, शायद इस रीजन के कारण या और भी कई सारे रीजन रहे। दूसरा, जब से मथुरा में कंकाली टीला का एक्सहिबिशन हुआ तो उससे हमें एक चीज और पता चलती है कि जैन जो Jain Dharma है या जो ये श्रमण परंपरा है ये कितनी प्राचीन है। कंकाली टीला इसीलिए भी जरूरी है कि ये एक बहुत बड़ा एविडेंस है ये प्रूव करने के लिए कि सचेलक और अचेलक, दिगंबर और श्वेतांबर दोनों परंपराएं परमात्मा महावीर के समय से ही थी। जो माइग्रेशन थ्योरी है ये उसको डिबंक करता है। तो कहीं ना कहीं अगर आ, कुछ टेक्स्ट के अकॉर्डिंग जो वप्पवट्टी सूरी जी आचार्य हुए जिन्होंने आम राजा को प्रतिबोध दिया, उन्होंने मथुरा के अंदर कई सारे चैत्य जिनालयों का निर्माण कराया, पर भक्ति मूवमेंट के टाइम पे उन सबको तोड़ दिया गया या फिर बाद में जो आक्रांता आए उन्होंने उसको खत्म कर दिया। तो मथुरा और दूसरा एक इंपॉर्टेंट साइट है शौर्यपुरी, क्योंकि जो कल्याणक भूमि होती है जहाँ पे परमात्मा का कल्याणक हुआ हो वो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट जो तीर्थ बन जाता है। तो जो शौर्यपुरी जी है वहां पर नेमिनाथ भगवान के दो कल्याणक हुए, इसीलिए वो एक और इम्पोर्टेंट है। और फिर हम एंड में इस पूरे सेशन को मैंने कुछ पार्ट्स में डिवाइड करा, जैसे ऊपर बताया ये मेन पॉइंट्स होंगे जिसको हम कवर करेंगे, और नीचे बैकग्राउंड से स्टार्ट कर कर जो अलग अलग गच्छ रहे उससे आगरा का क्या एसोसिएशन रहा। दूसरा कि एक बहुत बड़े जैन साधु हुए रणधीर विजय जी, उन्होंने आगरा के इतिहास में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया उनके बारे में, और आगरा का जो ज्ञान भंडार रहा है, जो साहित्य कोश आगरा के पास था, उसके बारे में बात करते हुए सेशन को हम एंड करेंगे।
सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात आगरा के बारे में बहुत ज़रूरी बताना चाहूँगा कि आगरा के अंदर एक समन्वय रहा। जैसा कि हम देखते हैं कि जो डिफरेंसेस रहते हैं, आगरा में अलग अलग गच्छ के आचार्य आए, उन सबने अपना कंट्रीब्यूशन दिया, पर इसके से बढ़कर उन्होंने एक दूसरे का जो कंट्रीब्यूशन रहा या एक दूसरे के द्वारा बनाई गई जो हेरिटेज साइट्स थी, उनको प्रोटेक्ट करने पर भी पूरा फोकस करा। तो एक समन्वय आगरा में हमेशा से था, डाइवर्सिटी थी, अलग अलग गच्छ का समय समय पर एसोसिएशन रहा, टाइम क्लैशेस भी रहे, एक ही समय पर अलग अलग गच्छ का कंट्रीब्यूशन भी रहा, पर उन्होंने एक दूसरे की साइट को प्रोटेक्ट करा, तो आगरा अपने आप में इसीलिए भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। So starting with the history and antiquity of Agra. Agra का अगर हम uh, जैन ट्रेडिशन को अभी छोड़ के दूसरे ट्रेडिशंस में देखें तो दो मेन भगवानों के साथ में एसोसिएशन है, एक शिव जी और दूसरे कृष्ण जी। तो अगर पुराने ट्रेडिशंस में देखें या जो पुराण को एक सोर्स माने तो आगरा को अग्रपुर और अग्रलपुर के नाम से भी जाना गया पुराण के अंदर। तो आगरा के का एक विशेषता ये भी है कि इस शहर के चारों कोनों पर एक एक शिव मंदिर है और उनमें से एक जो मंदिर है वो भगवान परशुराम और उनके पिताजी ने एस्टेब्लिश करा। तो इससे ये पता चलता है कि जो आगरा है वो कोई नई सिटी नहीं है, ये बहुत प्राचीन सिटी है। बट the problem is जो पुराण, जिस पीरियड में पुराण नो को लिखा गया उससे हम परशुराम जी का जो एग्जैक्ट समय है वो पता नहीं लगा सकते। तो अगर हम मॉडर्न पर्सपेक्टिव में बात करें और इंटेलेक्चुअल पर्सपेक्टिव से बात करें तो अशोका के टाइम पे ये माना जाता है कि जो हमारे पास सबसे ऑथेंटिक एविडेंसेस हैं कि महाराजा अशोक ने आगरा को एज अ सिटी उस समय रिकॉग्निशन दिलाई, उन्होंने आगरा को सेटल करा। महाराजा अग्रसेन का भी आगरा में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा, उनको भी एसोसिएट करा जाता है। इन्होंने अग्रवाल वंश की स्थापना करी आगरा और इसके पास के एरिया में। मोर ओवर लीला पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण का आगरा से एसोसिएशन रहा, क्योंकि आगरा को जो कुछ टेक्स्ट है उनमें अग्रवन के नाम से एसोसिएट करा गया या रेफर करा गया। तो अग्रवन जैसे वृंदावन था ऐसे ही अग्रवन के नाम से इसको बताया गया कि ऐसा माना जा सकता है कि भगवान श्री कृष्ण अपने समय में यहाँ पर आए होंगे और उनकी कुछ लीला यहाँ पर हुआ, मतलब कुछ घटित हुआ होगा। बट आफ्टर जो यहाँ पर इतने सारे आक्रांता आए और सिकंदर लोधी और जितने भी आक्रमण हुए उसके बाद हमारे पास इतने ज्यादा सोर्सेज अवेलेबल नहीं है। जो मोस्ट रिसेंट और मोस्ट ऑथेंटिक सोर्सेज हैं वो अशोका सम्राट के ही हैं। इसके अलावा अगर हम जैनोलॉजी के रिस्पेक्ट में बात करें तो गौतम स्वामी ने जग चिंतामणि चैत्यवंदन की रचना करी और उसमें एक शब्द आता है महुरी पास। तो इसका मतलब है महुरी का मतलब यहाँ पर है मथुरा। महुरीपुर के नाम से इसको एसोसिएट करा जाता था पहले या रेफर करा जाता था। तो महुरी पास, इससे पता चलता है कि भगवान के समय में भी मथुरा की क्या <clears throat> एक जो विशेषता रही जैन धर्म के हिसाब से, क्योंकि गौतम स्वामी के द्वारा जो रचित चैत्यवंदन है जिसमें आगे ये लाइन सेट करी गई उसमें वो रेफर कर रहे हैं महुरी पास को। मोर ओवर जो सकल तीर्थ वंदना है उसमें मथुरा वाले पार्श्वनाथ श्री कल्पद्रुम पार्श्वनाथ को वंदना की गई। कल, कल जो कंकाली टीला है उसके अंदर कुछ तीन हजार साल पुराने भी इंस्क्रिप्शंस और आइडल्स मिले हैं, तो इससे भी हिस्टोरिसिटी प्रूव होती है। इसके बाद हम आगरा का जो अलग अलग जैन धर्म के सबसेक्ट से एसोसिएशन रहा उस पर फोकस करते हुए फिर जो मॉडर्न टाइम में आगरा में क्या हेरिटेज साइट्स हैं उसके बारे में बात करेंगे।
अब एट प्रेजेंट अगर सबसे पुराना कोई गच्छ है, एस्टेब्लिश्ड गच्छ, तो वो तपागच्छ है। और अगर आगरा में हमें सबसे पुराने इंटेलेक्चुअल एविडेंसेस मिलते हैं, intellectual evidences in the sense कि कुछ एविडेंसेस ऐसे होते हैं जो हमारे रिटन रिकॉर्ड्स में हैं, बट उनका एग्जैक्ट टाइम पीरियड हम पता नहीं लगा सकते। तो जो एविडेंसेस इंटेलेक्चुअल लेवल पर एक्सेप्ट किए जा सकें, उन एविडेंसेस के द्वारा अगर हम देखें तो आगरा में सबसे पुराना जो हमें एसोसिएशन मिलता है वो तपागच्छ से मिलता है। आचार्य श्री हीर विजय सूरी जी आगरा पधारे थे एक समय में, तो जो चंपा श्राविका थी, चंपा श्राविका उस समय अकबर के कोर्ट में एक एम्प्लॉय थे, उनकी माँ थी और वो उस समय उपवास कर रही थी, छह महीने के उपवास। तो जब अकबर को ये बात पता चली कि कोई इतने लंबे उपवास कर रहे तो अकबर को विश्वास नहीं हुआ। उसे लगा ये ये तो पॉसिबल ही नहीं है, रोजा मुस्लिम भी रखते हैं बट इतना लंबा छह महीने तक कोई उपवास रखे ये तो पॉसिबल नहीं है। तो अकबर ने उनको अपने जो महल था उसमें बुलाया और एक कमरे में बंद करा और अकबर ने उनको पूरे छह महीने तक कंसिस्टेंटली नोटिस करा कि ये सच में उपवास कर रही है या नहीं। और जब अकबर ने उनको देखा तो उनको देखकर उनकी जो पायसनेस थी या उनका जो ऑरा था उसको देख के अकबर इतना प्रभावित हुआ। अकबर ने उनसे पूछा कि आप ये कर रही हैं, इसके लिए आपके पास शक्ति कहाँ से आती है। ये सारे के सारे जो भी मैं बात बता रहा हूँ ये तपागच्छ का इतिहास नाम की एक बुक में है। दूसरा अकबर का जो एसोसिएशन हीर विजय सूरी जी के साथ है, ये आईने अकबरी नाम से जो अकबर की बायोग्राफी अब्दुल फजल ने लिखी, उसमें भी इसका पूरा वर्णन नहीं है बट हीर विजय सूरी जी का वर्णन उसमें समय समय पे आता है। तो <clears throat> जब अकबर ने उनसे पूछा था उन्होंने बताया कि मेरे गुरु इस समय गुजरात में है और उनकी कृपा से मैं ये तपस्या कर पा रही हूँ। तो अकबर ने उस समय गुजरात के अलग अलग जो नवाब थे उनको तीन बार लेटर लिखे कि आप हीर विजय सूरी जी को आगरा भेजिए, मेरे को इनसे मिलना है। बट जैन समाज को जैसे ही पता चलता था तपागच्छ के लोगों को कि हीर विजय सूरी जी को अकबर बादशाह बुला रहे हैं, तो उनको डर लगता था कि हमारे एक आचार्य हैं और अकबर की मंशा क्या है इनसे मिलने के पीछे, कहीं ऐसा तो नहीं कि अकबर इनको मारना चाहता हो। तो इसीलिए उन्होंने आचार्य जी को बताया ही नहीं कि आपके लिए कोई ऐसे लेटर्स आ रहे हैं या अकबर बादशाह आपसे मिलना चाहते हैं। बट जब तीसरा लेटर आया तब उस समय हीर विजय सूरी जी महाराज साहब को ये पता चला, तब उन्होंने फाइनली निर्णय लिया कि वो आगरा जाएंगे और हीर विजय जी आगरा आए और जैसा वो अकबर के दरबार में पहुंचे और उस समय अकबर इतना ज्यादा इन्फ्लुएंस हीर विजय सूरी जी से हो चुके थे कि अकबर बादशाह और उनके तीन जो शहजादे थे वो अपने सिंहासन से नीचे उतरे और उनको बाहर लेने आए। इसका <clears throat> इसकी जानकारी आईन अकबरी में मिलती है। पर हीर विजय सूरी जी महाराज साहब ने जो उसके दरबार में जो कालीन था या कारपेट था उस पर चलने से मना कर दिया, क्योंकि उन्होंने रीजन दिया कि इसके नीचे जीव हो सकते हैं छोटे और हमें जीव हिंसा हमारे लिए पाप है। अकबर को इस चीज पर भी विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है कि जो मुगल दरबार है, बादशाह के दरबार में कारपेट के नीचे कोई जीव होगा। तो वो कारपेट को उस समय हटाया गया और वहां पर जीव निकले। तो अकबर का जो विश्वास था हीर विजय जी पर वो और बढ़ गया। बाद में आ, कुछ रेफरेंसेस ये भी मिलते हैं आ, कि जो आईने अकबरी है उसमें एक जगह अब्दुल फजल लिखते हैं कि इस दुनिया में कुछ ही ऐसे लोग हैं जिनको इहलोक और पारलोक की जानकारी है और हीर विजय जी उनमें से एक है। दूसरा एक रेफरेंस जो हीर विजय जी का आता है वो तब आता है जब जो शहजादे सलीम थे, जो जिनको जहांगीर के नाम से भी जानते हैं, वो बहुत ज्यादा नशे में रहने लगे। तो अकबर शहजादे को लेके हीर विजय जी के पास गए और अकबर की आंखों में अब्दुल फजल ने कभी आंसू नहीं देखे, वो वहां पर बैठ के रोए कि मेरे शहजादे को बचाइए, और तीन महीने के लिए उन्होंने शहजादे को छोड़ दिया गुरुदेव के पास। तो ये दो रेफरेंसेस हमें हीर विजय जी के बारे में मिलते हैं। बाकी जो और चीजें या और जो एविडेंसेस रहे होंगे वो ये माना जा सकता है कि औरंगजेब जैसे जब क्रूर शासक आए उन्होंने नष्ट कर दिया, पर इससे भी ज्यादा अगर कोई ऑथेंटिक एविडेंस है वो है अकबर द्वारा इशूड फरमान। हीर विजय जी ने अकबर से जैन धर्म के जो तीर्थ स्थल हैं शत्रुंजय, गिरनार आदि के लिए फरमान प्राप्त करे और वो फरमान अकबर ने अपने गुरुदेव के नाम पर दिए। उन्होंने जैन संघ के नाम पर ये फरमान नहीं दिए, आचार्य हीर विजय सूरी जी के नाम पर ये फरमान जैन समाज को दिए। तो आप जो इस स्लाइड में देख सकते हैं, in the left most corner जो ये समाधि बनी है, ये चंपा श्राविका की समाधि आज भी आगरा में एज it is विद्यमान है, सेठ का बाग के अंदर। दूसरा जो आप राइट कॉर्नर में हमें दिखता है, ये हीर विजय सूरी जी की चरण पादुकाएं, ये अकबर द्वारा ही प्रतिष्ठित मानी जाती हैं। ये हीर विजय सूरी जी की समाधि ये भी सेठ का बाग के अंदर है, और ये जो ब्राउन चरण पादुका है ये दोनों अकबर द्वारा प्रतिष्ठित मानी गई है। इसके ऊपर जो ये भगवान है ये श्री महावीर स्वामी है, पर इनकी विशेषता ये है ये संप्रतिकालीन प्रतिमा है। कोई लेख हमें आ, मिलता नहीं है सच, बट जो आइडल आइकोनोग्राफी है, जो संप्रतिकालीन प्रतिमा में जो चिन्ह होते हैं विशेष, ये इस प्रतिमा में वो सारे चिन्ह हैं, तो इसीलिए माना जा सकता है ये प्रतिमा संप्रति महाराजा के समय की है। दूसरी इंपॉर्टेंट जो एसोसिएशन है वो अचल गच्छ के साथ है। ये जो स्टोरी है या फिर ये जो इंसिडेंट हुआ, ये आइकोनोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगरा की जो प्रतिमाएं हैं इनके अंदर एक ऐसा यूनिक फीचर है जो पूरे श्रमण परंपरा की प्रतिमाओं में कहीं पर आपको नहीं मिलेगा। आज हमारे जब भी मंदिर में प्रतिमा जी भर, भरवाई जाती हैं तो उनके नीचे जो परमात्मा का प्रवासन होता है उस पर लेख लिखा जाता है कि कौन से संवत में परमात्मा की प्रतिष्ठा हुई, किन आचार्य जी के हाथों हुई, ये सारा किस नगर में हुई। इसके पीछे मेन रीजन ये है कि पहले के समय में ये जो परंपरा है ये नहीं थी, बट एक टाइम ऐसा आया जब आक्रमण होने लगे और प्रतिमाओं को भूगर्भित करने लगे लोग, प्रतिमाओं को बचाने के लिए जमीन के अंदर प्रतिमाओं को डाल दिया जाता था, तो उनका इतिहास बचा रहे ये सोच के ये नई परंपरा शुरू करी गई। पर आगरा में कुछ प्रतिमाएं ऐसी हैं जिनमें परमात्मा के प्रवासन पर तो लेख है, पर उसके साथ में परमात्मा के मस्तक पर लेख है। अब किसी को सुन के लगेगा कि परमात्मा के ऊपर लेख लिखना ये तो शास्त्रों के विरुद्ध है, पर इसके पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट हुआ। ये जहांगीर के समय की बात थी और बादशाह जहांगीर <clears throat> उस समय राज कर रहे थे, पर उनके कान किसी ने भर दिया और किसी ने बोला कि ये जो जैन लोग हैं ये अपनी प्रतिमाओं के नीचे आपका नाम लिखते हैं, मतलब या दिस इज समथिंग डिसरिस्पेक्टफुल कि एक राजा का नाम पैरों में लिख रहे हैं। तो जहांगीर को ये बहुत बुरा लगा। इसके पीछे का रीजन ये था कि उस समय आगरा को जो अपन नीचे लिखते थे प्रतिमा के, वो लिखते थे जहांगीर नगरे। तो जहांगीर नगरे लिखते थे, तो किसी ने बादशाह से जाके बोला कि आपका नाम तो पैरों में लिखते हैं या आपको आपकी इज्जत नहीं करते, तो उन्होंने सीधा फरमान दिया कि इन प्रतिमाओं को तोड़वा दो।
पर उस समय पूरे संघ के अंदर हाहाकार मच गया कि प्रतिमाओं को बचाएँगे कैसे। तो उस समय अचल गच्छ के आचार्य कल्याण सागर सूरी जी बनारस में थे और अचल गच्छ का इतिहास नाम की एक बुक में ये हमें एविडेंस मिलता है या फिर वहाँ पर ये लिखा हुआ है कि उस समय आगरा के संघ ने जाकर उनसे विनती करी कि इस समय आप ही हैं जो हमारी प्रतिमाओं को और ये जो हमारी जितने भी जिनालय हैं इनको बचा सकते हैं। तो उस समय जो आचार्य जी हैं वो आगरा आए और उन्होंने जहांगीर से कहा कि किसने कहा कि प्रतिमाओं में प्राण नहीं है, पहली चीज। और दूसरा उन्होंने आदेश दिया संघ को कि जितनी भी प्रतिमाएँ हैं, जो भी लेख परमात्मा के प्रवासन पर है वही लेख परमात्मा के मस्तक पर खुदवाया जाए। तो इस तरह से परमात्मा की आशातना करके हमने प्रभु की प्रतिमाओं को बचाया। तो कहीं ना कहीं ये हमारा अनेकांतवाद भी दर्शाता है कि परमात्मा की प्रतिमा टूटे इससे अच्छा उनकी एक छोटी आशातना कर दी जाए। और दूसरा एक रेफरेंस हमें और मिलता है जिसमें वो उसमें बताया गया है कि कल्याण सागर जी महाराज साहब ने जहांगीर को जैन मंदिर में बुलाया कि अगर आप कहते हैं परमात्मा की प्रतिमा में प्राण नहीं है तो आप यहाँ पर आइए। और जब जहांगीर आए तब प्रतिमा ने, भगवान की प्रतिमा ने उसको धर्मलाभ कहा, तो उन्होंने ये आदेश वापस लिया। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट एसोसिएशन यहाँ पर जगत सेठ परिवार से भी आगरा का मिलता है। जगत सेठ अपने आप उस समय भारत की सबसे ज्यादा जो धनवान लोगों में से एक थे, जगत सेठ ऑफ मुर्शिदाबाद। तो जगत सेठ की परिवार में एक समय ऐसा आया जब उनकी कोई पीढ़ी नहीं थी, तो उन्होंने आगरा से अपने एक रिलेटिव को गोद लिया और आगरा जो ओल्ड आगरा सिटी है वहाँ पर एक जगह है सेठ गली, उस सेठ गली को उन्होंने बसाया पहले और उसके बाद आगरा में उनका एक बहुत बड़ा बाग था, सेठ का बाग, उसको पूरा का पूरा उन्होंने मंदिर जिनालय बनाने के लिए दान में दिया। तो ये जो आप यहाँ पर पिक्चर्स देख रहे हैं, ये दादावाड़ी है, इसको सेठ का बाग से भी के नाम से जाना जाता है। ये नया मंदिर है जो पूरा गुर्जर प्रतिहार शैली में बनाया गया है और दादावाड़ी बहुत बड़ी है। इसके अंदर हीर विजय सूरी जी महाराज साहब की चरण पादुका भी है और जिन कुशल सूरी महाराज साहब की दादावाड़ी भी है। तो इस तरह से पता चलता है कि तपागच्छ और खरतरगच्छ दोनों आगरा में साथ में रहे और अचलगच्छ के आचार्यों ने भी कंट्रीब्यूशन दिया और एक दूसरे की साइट्स को प्रोटेक्ट किया। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एसोसिएशन है वो है यहाँ पे खरतरगच्छ का। एक यहाँ पर आ, कुछ हमें कॉन्ट्रो जो आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी रेफरेंसेस मिलते हैं। तो पहली चीज जो खरतरगच्छ है उसको वर्धमान सूरी और जिनेश्वर सूरी जी द्वारा स्थापित और उसका नाम दिया गया, बट खरतरगच्छ को आज चार दादा गुरुदेव के नाम से जाना जाता है। पहले दादा गुरुदेव श्री जिन दत्त सूरी जी, दूसरे श्री मणिधारी जिनचंद्र सूरी जी दिल्ली मेहरोली वाले, तीसरे जिन कुशल सूरी जी और चौथे श्री जिनचंद्र सूरी जी। तो आगरा का खरतरगच्छ से इनडायरेक्ट नहीं बल्कि डायरेक्ट एसोसिएशन रहा, क्योंकि जो चौथे दादा गुरुदेव श्री जिनचंद्र सूरी जी हैं उन्होंने आगरा में पाँच चतुर्मास किए और ये जो ये पूरा ईयर्स के साथ वर्णन इसका खरतरगच्छ का वृहद इतिहास नाम की पुस्तक में है। ये जो आप ब्लैक कलर का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ये डोम लाइक जो स्ट्रक्चर है, ये इसको बोलते हैं काली बुर्जी की दादावाड़ी। तो मान्यता के अनुसार और जो रिटर्न एविडेंस है उसके अनुसार यहाँ पर जो चौथे दादा गुरुदेव हैं उन्होंने पहले दादा गुरुदेव जिन दत्त सूरी जी की चरण पादुका अपने हाथों से स्थापित करी।
तो इसीलिए यहाँ पे खरतरगच्छ का डायरेक्ट एक कंट्रीब्यूशन है और डायरेक्ट एसोसिएशन है। जो राइट हैंड साइड पे तीन पिक्चर्स हैं, ये दिखाती हैं कि खरतरगच्छ के आचार्यों ने उस समय कैसे मुगल बादशाहों को प्रतिबोध दिया। पहली जो पिक्चर है वो बादशाह अकबर की है, पहली और दूसरी पिक्चर्स। तो आ, उस समय अकबर ने दादा गुरुदेव की प्रतिष्ठा एक परीक्षा लेने की सोची। जब दादा गुरुदेव अकबर से मिलने आ रहे थे तो दादा गुरुदेव का जो पार्ट लगाया गया, अकबर ने उसके नीचे गड्ढा करवाकर एक बकरी को उसके अंदर रख दिया, क्योंकि वो देखना चाहता था कि ये सच में इनको युग पर, जो युग प्रधान की पदवी दी गई है, क्या ये सही है। तो जब दादा गुरुदेव आए तब अकबर ने कहा बैठिए, और दादा गुरुदेव ने मना करा। अकबर ने रीजन पूछा तो दादा गुरुदेव ने बोला इसके नीचे तीन जीव है, पर अकबर बोला इसके नीचे तो एक ही जीव है, मैंने एक बकरी रखवाई, तीन कैसे हो गए। तो उस पार्ट को हटवाया गया और जो वहां पर जो वो बकरी थी वो ऑलरेडी दो बच्चों को जन्म दे चुकी थी। तो इस तरह से उसके नीचे तीन आ, तीन बकरियां निकली, तीन जीव निकले और अकबर इन्फ्लुएंस हुआ कि हाँ ये युग प्रधान है और इनका मतलब जो इनके बारे में बोला जाता है वो सही है। तो अकबर ने गुरुदेव को युग प्रधान की पदवी दी गई। उसके बाद उनको अकबर प्रतिबोधक का टाइटल मिला और अकबर ने उनको बड़े गुरु की उपाधि भी दी। अकबर ने इनके लिए भी कुछ फरमान दिए थे, पर वो फरमान गुरुदेव के नाम पर नहीं है, वो फरमान है करमचंद जी बच्छावत, जो उस समय महामंत्री थे, उनके नाम पर वो फरमान प्राप्त हुए। जो तीसरा इंस्टेंस है वो भी दादा गुरुदेव का है। इसके बाद जो चौथे दादा गुरुदेव का एक और हमें एविडेंस मिलता है कि वो जहांगीर से मिले थे। उस समय किसी जैन साधु से कुछ गलती हो गई और जहांगीर बादशाह थे, उन्होंने एक फरमान जारी करा कि पूरे जो भी उनका जहां पर भी एरिया है, ये पूरे आगरा के एरिया में कोई भी जैन साधु नहीं आ, आ सकता, क्योंकि वो फतेहपुर से इंडिया को रूल करते थे। उस समय जब दादा गुरुदेव को ये बात पता चली तो दादा गुरुदेव जहाँ थे वो वहां से बिहार करके आगरा आए और जहांगीर से मिले कि आप एक साधु की गलती के लिए सबको ऐसे पनिशमेंट नहीं दे सकते। तो ये जो है इसका हमें एग्जैक्ट ईयर भी पता है, 1669 में दादा गुरुदेव का ये वाला चतुर्मास हुआ था जब वो जहांगीर से मिले। दूसरा, ये रोशन मोहल्ला नाम की एक जगह पर सीमंधर स्वामी परमात्मा का एक जिनालय आज भी है और जो प्रतिमा के नीचे हमें लेख मिलता है उसमें नाम मिलता है श्री जिन चंद्र सूरी। तो कुछ लोग मानते हैं ये चौथे दादा गुरुदेव ने खुद ही इसकी प्रतिष्ठा करी सीमंधर स्वामी भगवान की, पर अगर हम उस लेख को और अच्छे से पढ़ें तो वहां पर आगे आता है श्री सिन्ह सूरी के शिष्य जिन चंद्र सूरी। तो इससे ये पता चलता है कि खरतरगच्छ में एक परंपरा ऐसी रही जहां पर हर चौथे आचार्य का नाम श्री जिन चंद्र सूरी रखा गया। तो ये दादा गुरुदेव द्वारा प्रतिष्ठित नहीं है, कुछ एविडेंसेस ये भी हैं, स्कॉलर्स में इसमें कुछ मतभेद हैं, पर हाँ इस जिनालय का जो एसोसिएशन है वो डायरेक्टली खरतरगच्छ से है। इसके बाद जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जिनालय आगरा का है, श्री रोशन मोहल्ला देरासर। श्री रोशन मोहल्ला चिंतामणि पार्श्वनाथ देरासर। सबसे पहले जो right most right most page के राइट मोस्ट कॉर्नर पर जो प्रतिमा जी है, ये चिंतामणि पार्श्वनाथ परमात्मा की प्रतिमा, ये यशब नाम के एक पत्थर से बनी है। ये एक मणि होती है जो अपने सबसे बहुमूल्य रत्नों में से सबसे महंगा रत्न यशब, तो उस यशब नाम के पत्थर की ये प्रतिमा भरवाई गई चिंतामणि पार्श्वनाथ की। और इस प्रतिमा की प्रतिष्ठा खुद हीर विजय सूरी जी महाराज साहब ने अपने हाथों से करी। उस समय एक तप, शांति चंद्र उपाध्याय जो हीर विजय सूरी जी महाराज साहब के शिष्य थे, उन्होंने अराउंड 1640 में एक किताब लिखी कृपारा कोश। और इस कृपरा कोश में पूरे मंदिर के जिनालय कैसे बना, इसमें क्या समस्याएँ आई, उसका वर्णन है। ऐसा इस पुस्तक में लिखा है कि जब जब मंदिर बन रहा था, तब जो वहाँ के मुस्लिम इन्फ्लुएंशियल लोग थे, उन्होंने रोक लगाने की कोशिश करी। और हीर विजय सूरी जी महाराज साहब ने अपना इन्फ्लुएंस यूज़ करते हुए वो रोक को डायरेक्ट अकबर बादशाह से हटवाया। इसके अलावा मंदिर में एक मणिभद्र वीर राम का मणिभद्र वीरदेव की जो आइडल है वो मौजूद है। ये भी हीर विजय सूरी जी महाराज साहब ने खुद अपने हाथों से प्रतिष्ठित करी। जो ये मणिभद्र वीर उपासना है, ये आज भी रेड रेड सैंड स्टोन का बना हुआ है अकबर के समय का। और अकबर ने उस समय चिंतामणि पार्श्वनाथ भगवान को प्रतिष्ठा के बाद एक आंगी भेंट करी थी, जो अकबर के द्वारा हीरो की आंगी थी। और इसके अलावा अगर हम देखें कि आगरा से बहुत सारे ऐतिहासिक तथ्य और भी जुड़े हैं। आज हर पर्युषणों में सपना जी दिखाए जाते हैं मंदिर मार्गी संप्रदाय के अंदर। तो ये सपना जी की जो बोलियाँ लगती हैं या सपना जी दिखाने की जो परंपरा है, जो परमात्मा का पालना झुलाने की परंपरा है, ये परंपरा आगरा में हीर विजय सूरी जी ने उस समय शुरू करी। एक और बहुत इंपॉर्टेंट जो बात है कि उस उस समय जब आक्रमण हो रहे थे और एनवायरनमेंट इतना अच्छा नहीं था तो उस समय का वातावरण देखते हुए हीर विजय सूरी जी महाराज साहब ने एक बहुत बड़ा डिसीज़न लिया कि जो यंग साध्वी जी होती हैं, उनकी प्रतिष्ठा, उनकी जो दीक्षा होगी, उस पर उन्होंने कुछ समय के लिए रोक लगाई। क्योंकि जो जैन साधु साध्वी हैं वो पैदल विहार करते हैं। और ऐसे समय में अगर जो यंग जो छोटी एज की साध्वी जी भगवंत है, अगर वो विहार करेंगे, हो सकता है उनकी सुरक्षा में कुछ प्रॉब्लम हो। तो जो वो उन्होंने टेम्पररी जो रिस्ट्रिक्शन लगाया था, वो उन्होंने आगरा में वापस लिया। क्योंकि जब अकबर से उनकी बात हो गई और जब उन्हें लगा कि अब वातावरण दीक्षा के अनुरूप है, तब उन्होंने वो जो फरमान या जो उन्होंने आदेश जारी करा था संघ को, वो वापस लिया। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात जो दिगंबर श्वेतांबर एकता का प्रतीक है, वो है नीचे कसौटी पत्थर की बनी। उस समय हुआ ये कि उन्होंने बहुत प्रयत्न करा, हाथी घोड़े मंगाए गए, पर प्रतिमा वहाँ से टस से मस नहीं हुई। और श्वेतांबर रोशन मोहल्ला के अंदर उस समय एक यति यति जी थे, जो श्वेतांबर यति होते हैं, उनके चार महाव्रत होते हैं, वो परिग्रह वाला जो महाव्रत है वो उन पर नहीं लगता। तो वो उस समय आए और उन्होंने अधिष्ठायक देव का आह्वान करा और ये प्रतिमा दो श्वेतांबर उठा के अपने मंदिर में लेके आ गए। पूरा दिगंबर संप्रदाय जहाँ एक तरफ़ प्रतिमा नहीं लेके जा पा रहा था, वहाँ पे दो श्वेतांबर प्रतिमा जी को लेके आ गए। तो उस समय से ही प्रतिमा एज इट इज़ आज तक जिनालय में है। और इस प्रतिमा के लिए एक इंपॉर्टेंट बात और कि हम ताजमहल की खूबसूरती की बात करते हैं तो ताजमहल का जो आर्ट है वो है पेट्राड्यूरा। पेट्राड्यूरा जो एक यूनिक आर्ट स्टाइल है, पर अगर इस प्रतिमा की जो वेदी है, जो आप इस फ़ोटो में देख सकते हैं, इसको अगर हम बहुत बारीकी से ऑब्ज़र्व करें तो ताजमहल से ज़्यादा माइन्यूट कार्विंग इस, इस वेदी के अंदर है। प्रतिमा भगवान की प्रतिमा के दोनों तरफ़ एक एक चवरधारी देव है। एक चवर नॉर्मली मेरे हाथ से भी छोटा होगा। इस एक चवर के अंदर थर्टी टू अलग अलग स्टोन्स यूज़ हुए हैं विदाउट अ सिंगल क्रैक। और ये अपने आप में देखने लायक बात है कि ताजमहल में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत सुंदर हैं, पर इतना माइन्यूट कार्विंग पूरे ताजमहल में कहीं पर नहीं है।
दूसरा पर प्रभु की वेदी में जो फूल बनाए गए हैं, ये फूल भी इतने छोटे हैं और किसी भी फूल के अंदर क्रैक नहीं है। मतलब एक पूरे पत्थर को काटना, उसमें एक होल करना और उसमें दूसरा स्टोन फिट कर देना विदाउट अ क्रैक। तो ये इतनी सुंदर वेदी है, अगर कोई इसको पास से ऑब्जर्व करे तो वो आ, शायद, और ये इन दोनों का कंपेयर करे, इसको और ताजमहल का जो स्टाइल है कंपेयर करे, दोनों सेम स्टाइल है, पेट्रा ड्यूरा है, बट इतनी माइन्यूट कार्विंग्स ताजमहल में भी नहीं है। तो ये रोशन मोहल्ला देरासर आगरा का मेन जो मेन बेड़ी है आगरा की, आज भी रोशन मोहल्ला देरासर ही है, और चिंतामणि पार्श्वनाथ परमात्मा के नाम से ही आगरा की पेड़ी आज भी चलती है। तो ये एक मेन मंदिर था। इसके बाद अगर हम जब बात करेंगे, वो आगरा का जो रिसेंट इतिहास है और आज आगरा में क्या क्या विद्यमान है। रोशन मोहल्ला देरासर आगरा में एज it is आज भी विद्यमान है, पर आगरा में आज से सौ साल पहले एक ऐसी घटना घटी जिससे आगरा की जो मेन हेरिटेज साइट्स हैं आज की, वो सारी जुड़ी हुई हैं। तो इसके बाद की जो स्लाइड्स है उसमें हम वो उस घटना के बारे में देखेंगे कि आज से एक जो सौ साल पहले ऐसा क्या हुआ जिससे आज पूरे आगरा की जैन हेरिटेज साइट्स कनेक्टेड है। ये तीन पिक्स जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख रही होंगी, इन तीनों पिक्स के अराउंड हमारे आगे की स्लाइड्स घूमती हैं। तो जो राइट मोस्ट कॉर्नर पर जो ये एक टार्निश्ड सी जो बिल्डिंग दिख रही है, आगरा का सबसे प्राचीन स्थानक था एक समय में, और ये अभी एनक्रोच कर लिया है लोगों ने। एक जज है, उसने ये कब्जे में लेके रखा है अपने समाज से, बट इस इसी स्थानक के अराउंड आगे का पूरा का पूरा जो स्टोरी है वो घूमेगी। तो रणधीर विजय जी एक स्थानकवासी साधु थे जो स्थानक में उस समय रहते थे, और जो इस स्थानक के नीचे जो ये पिक्चर है, ये वासु स्वामी परमात्मा की प्रतिमा है। ये प्रतिमा की खास बात ये है कि प्रभु के जो मस्तक पर लेख मिलता है, इसका मतलब ये क्लियर होता है ये उस समय अचलगच्छ के जो आचार्य कल्याण सागर सूरी जी महाराज साहब के समय की प्रतिमा है। और इसके नीचे जो लेख मिलता है, इन प्रतिमाओं के नीचे लेख मिलता है आगरा किला मध्य। तो अचल गच्छ का इतिहास नाम की बुक में ये वर्णन है कि उस समय जहांगीर जब इतना इन्फ्लुएंस हुआ तो आ, कल्याण सागर सूरी जी ने 450 प्रतिमाओं का आगरा किला के अंदर अंजन शलाका करी। अचल गच्छ का इतिहास नाम की बुक है, उसमें ये सारे रेफरेंस मिलते हैं। दूसरा, अगर इसी चीज को हम एविडेंसेस के थ्रू देखें तो ये जो 450 प्रतिमा थी, इनमें से 100 से ज्यादा प्रतिमा आज भी एज it is अब हमारे पास हैं, और इनके साथ में इनके लेख भी मिलते हैं। तो जब कल्याण सागर सूरी जी महाराज साहब यहाँ से आगे बढ़े तो छरीपाले संघ को लेके वो समेत शिखर तक अपनी प्रतिमाओं की प्रतिष्ठा कराते हुए गए, और उन सभी प्रतिमाओं का एक यूनिक फीचर है कि परमात्मा के मस्तक के ऊपर आज भी लेख है। तो उससे हम पता लगा सकते हैं कि ये सारी प्रतिमा जहांगीर के समय की है और आचार्य कल्याण सागर सूरी जी के समय की है। तो ये जो वासु स्वामी परमात्मा का मंदिर है, ये फिफ्टीन हंड्रेड वन का है, मतलब आगरा का सबसे प्राचीनतम देरासर यही है। पर जो भगवान की प्रतिमा आप लोग फोटोज फोटो में अभी देख रहे हैं, उस समय ये प्रतिमा मूलनायक नहीं थी। इस प्रतिमा की जो परमात्मा की नाक है वो थोड़ी सी खंडित है, और जनरली ये देखा गया है कि जो खंडित प्रतिमा होती है उसको मंदिर में पूजा नहीं करते प्रतिमाओं की, एक्सेप्ट फ्यू केसेस, जैसे पालिताना में आदिनाथ परमात्मा की भी नाक खंडित है। तो यहाँ पर भगवान की नाक खंडित है, पर जब आचार्य जी ने इस प्रतिमा को देखा तो भगवान का अतिशय कुछ ऐसा था, उनको लगा कि इसी प्रतिमा को मूलनायक के रूप में विराजमान करना चाहिए। तो आज से कुछ सालों पहले नए परमात्मा को मूल नायक के रूप में विराजमान करा गया। तो उस समय इस मंदिर की संपदा बहुत सारी थी। मंदिर के आसपास की कई सारी जमीनें मंदिर के ही परमात्मा के नाम पर थी। तो एक जगह काम चल रहा था और दो प्रतिमाएँ वहाँ पे ज़मीन के अंदर से निकली, भूगर्भ में दो प्रतिमाएँ हमें प्राप्त हुई। ये बात है आज से सौ साल पहले की। तो उसमें जो लेफ़्ट कॉर्नर पर जो प्रतिमा गोड़ी पार्श्वनाथ परमात्मा की है, ये प्रतिमा और चंद्र प्रभु स्वामी भगवान की प्रतिमा वहाँ पर प्राप्त हुई। पर गोड़ी पार्श्वनाथ भगवान की प्रतिमा पद्मासन में इतनी बड़ी प्रतिमा जब भूगर्भ से प्राप्त हुई तो ये बहुत ही सुंदर प्रतिमा है। तो उस समय जब रणधीर विजय जी महाराज जो स्थानक में थे, उनको पता चला कि एक ऐसी प्रतिमा निकली है, तो उनका मन हुआ मैं भी देख के आता हूँ। और वो एक बार भगवान को देखने गए और वो उन्होंने जब पहली बार भगवान को देखा तो वो भगवान वो कहते हैं मतलब उन्होंने भगवान को ही वो दिल दे दिया। तो वो स्थानकवासी साधु थे, वो धीरे धीरे रोज चुपके से आते और भगवान के वहाँ पर भगवान के दर्शन करते और भगवान के लिए उन्होंने स्तवन बनाए। उनको इतनी भक्ति भगवान की प्रतिमा को देख के हो गई। तो ये सारी चीज़ें एक श्रावक नोटिस कर रहा था उस समय। तो एक दिन जब महाराज साहब सुबह सुबह चुपके से मंदिर में आए और वो स्तवना कर रहे थे, तब वो आया, उन्होंने कहा आपको जब प्रभु की प्रतिमा से इतना प्यार है तो आप मूर्ति पूजक साधु क्यों नहीं बन जाते, आप छुप छुप के क्यों आ रहे हो? तो उन्होंने कहा मैं तो मूर्ति पूजक बन जाऊँगा, पर आप एक कंडीशन है, मेरे जो आराध्य हैं गोड़ी पार्श्वनाथ भगवान, आपको इनका एक अलग जिनालय बनाना पड़ेगा, तब मैं मूर्ति पूजक साधु बनूँगा। उन्होंने कहा अगर ऐसी बात है तो फिर मैं एक नए जिनालय का निर्माण कराऊँगा। तो आज जो वासुपूज्य भगवान का मंदिर आगरा में है, मोती कटरा में, उसके जस्ट एडजेसेंट, उसके बगल में श्री गोड़ी पार्श्वनाथ भगवान का तीन मंजिला मंदिर उस समय बनाया गया। तो और जैसा शास्त्रों में हमें उल्लेख मिलता है, एक समय था जब गोड़ी जी का जो नाम था वो आज के संकेश्वर पार्श्वनाथ और जिरावला के बराबर था, क्योंकि पायधुनी के नाथ आज भी जो गोड़ी जी के नाम से ही उस समय सारे काम किए जाते थे। एक टाइम ऐसा भी था। तो ये भगवान का अतिशय रहा कि उस समय एक स्थानकवासी साधु भगवान की प्रतिमा को देख के मूर्ति पूजक बन गया। तो उस समय जो रणधीर विजय जी थे वो आगरा से उन्होंने बिहार करा ग्वालियर की ओर, और ग्वालियर की दादाबाड़ी में, क्योंकि उन्हें इस समय एक स्थानकवासी साधु कैसे मूर्ति पूजक बनता, उन्होंने अपनी मुंहपत्ती उतारी और वो मूर्ति पूजक बन गए। उन्होंने दादा गुरुदेव को अपना गुरु मान के दीक्षा ले ली। फिर वो वापस आए, उस समय उनका दीक्षा पर्याय इतना ज्यादा नहीं था, तो परमात्मा की प्रतिष्ठा दूसरे आचार्यों के द्वारा उन्होंने अपने <clears throat> आ, मतलब उस समय वो मौजूद थे, अपने सामने उन्होंने भगवान की प्रतिष्ठा कराई और तीन मंजिला मंदिर बनवाया। इसके अलावा जो पार्श्वनाथ भगवान की प्रतिमा है वो भी कल्याण सागर सूरी जी महाराज साहब के समय की है, क्योंकि भगवान के मस्तक पर लेख हमें प्राप्त होता है। इसके पार्श्वनाथ भगवान का एक मंदिर और इसके अलावा चार और मंदिरों की प्रतिष्ठा रणधीर विजय जी के समय में उस समय हुई। इसके आगे आप ये जो राइट लेफ्ट कॉर्नर पर जो ये प्रतिमा देख रहे हैं, ये शांतिनाथ परमात्मा की प्रतिमा है। ये भी रणवीर विजय जी ने अपने हाथों से प्रतिष्ठा करवाई। और जो इस कॉर्नर में महावीर स्वामी का जो ये जिनालय है, ये संप्रतिकालीन प्रतिमा के ऊपर आज जिनालय विद्यमान है। इसके नीचे जो ये प्रतिमा आपको एक और दिखेगी, ये सूर्य प्रभु स्वामी की है। अब इसका एक यूनिक बात ये कि अपन को इंडिया में मंदिर बहुत सारे मिलेंगे, पर बिहरमान तीर्थंकर के रूप में ज्यादातर हमें सीमंधर स्वामी भगवान मिलते हैं, पर ये पूरे इंडिया का एकमात्र ऐसा जिनालय है जिसके अंदर सूर्य प्रभु भगवान मूल नायक के रूप में विराजमान है। और ये घर मंदिर है, वैद फैम वैद परिवार अभी इसका संचालन करते हैं, उनका घर मंदिर है। जो चौथा एक बिल्डिंग यहाँ पर दिखती है, ये भी रणधीर विजय जी महाराज साहब ने नेमिनाथ परमात्मा की प्रतिष्ठा यहाँ पे करी थी।
नेमिनाथ भगवान की मूलनायक के रूप में आज भी श्वेत वर्णीय नेमिनाथ परमात्मा की प्रतिमाएँ बहुत कम मिलती हैं, वो भी इतनी प्राचीन। तो नेमिनाथ परमात्मा की श्वेत वर्णीय प्रतिमा, दो और प्रतिमा, एक चरण पादुका आज भी यहाँ पर है, पर ये मंदिर जो इसके पुजारी थे उन्होंने कब्जे में लेके रखा है और अभी इस पर केस चल रहा है। तो अगर आप इस मंदिर परमात्मा को देखने जा सकते हैं, पर प्रभु अभी इतनी गंदी हालत है उस जगह की कि अगर देखें तो किसी के आँसू आ जाएँ। तो ये एक और यहाँ पर हमें सीखना चाहिए कि जो हमारी हेरिटेज साइट्स हैं, हमें वहाँ पर जाना चाहिए, क्योंकि अगर हम नहीं जाएँगे तो दूसरा उसको क्लेम करेगा और फिर उससे परमात्मा की साधना होगी। इसके बाद कुछ ऐसा भी हमें रेफरेंसेस मिलते हैं जिनके हमारे पास एक्चुअल एविडेंसेस नहीं है। For example just in the beginning I said कि कुछ इंटेलेक्चुअल एविडेंसेस होते हैं और कुछ एविडेंसेस ऐसे होते हैं जो एविडेंसेस हैं बट इतने सब्सटेंशियल नहीं है कि उनको एक्सेप्ट किया जा सके। तो uh, हमने मानकशाह सेठ मणिभद्र वीर का नाम सबने सुना। तो मणिभद्र वीर अपने पिछले भव में मानकशाह सेठ थे और उस समय uh, वो आगरा आए और आचार्य हिम हिमवंत सूरी जी का यहाँ पे चतुर्मास था। उन्होंने चतुर्मास के दौरान अपने प्रवचन में पालिताना जो शत्रुंजय गिरी है, गिरिराज की महिमा बताई और मानकशाह सेठ का इतना ज़्यादा अभाव उस समय जागृत हुआ कि वो यहाँ से सीधे यात्रा के लिए निकल गए। तो वो जब यात्रा के लिए निकले, उसके आगे पूरी कहानी हमें पता है कि क्या हुआ। But the main thing is कि जो मानकशाह सेठ का या जो मणिभद्र वीर आज जैन, हिंदू और बौद्ध तीनों परंपरा में जो माननीय है और तीनों परंपरा में जो पूजनीय है, उनका इतिहास भी आगरा से जुड़ा है। तो आगे जब आचार्य जी ने मणिभद्र वीर की स्थापना का समय बाद में आया, पहले जब आचार्य हिमवंत सूरी जी थे वो आगरा में ही थे, उस समय उनके जो साधु साध्वी थे तपागच्छ के, उनके ऊपर मारण उच्चाटन आदि प्रयोग होने लगे। तो आगरा के अंदर ही उन्होंने शासन देवी की साधना करी और आगरा के अंदर ही उन्होंने शासन देवी ने उन्हें बताया कि आप यहाँ से गुजरात जाइए और वहाँ पे मणिभद्र वीर की साधना करिए। तो ये एक एविडेंस हमें शास्त्रों में या फिर जो ग्रंथ है उनमें मिलता है, बट ये एक इंटेलेक्चुअल एविडेंस नहीं है क्योंकि हमारे पास टाइम फ्रेम इतना ज्यादा इसका क्लियर नहीं है। तो और फिर इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट जो आगरा आगरा के पॉइंट ऑफ व्यू से एक और इंपॉर्टेंट जैन हेरिटेज साइट है सुपार्श्वनाथ परमात्मा का जैन देरासर। हम सबने हेमचंद्र आचार्य का नाम सुना है। तो हेमचंद्र आचार्य के बारे में एक इम्पोर्टेंट जो कथा है या जो एक इंसिडेंट उनकी लाइफ का प्रचलित है, वो तारंगा तीर्थ की प्रतिष्ठा कर रहे थे। कुमारपाल राजा के हाथों से वो प्रतिष्ठा होनी थी। तो जो प्रतिष्ठा का जब समय आता है तो मुहूर्त उसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हेमचंद्र आचार्य ने अपने एक शिष्य को बोला कि जो भी प्रतिष्ठा का मुहूर्त है, जब भी वो मुहूर्त आए आप मेरे को बताना, मैं वास्तुशिल्प करके प्रतिष्ठा करवाऊँगा। तो जो हेमचंद्र आचार्य के शिष्य थे उनसे गलती हुई, उन्होंने गलत समय पे हेमचंद्र आचार्य को बोल दिया कि आप प्रतिष्ठा करवाइए, और उन्होंने तारंगा तीर्थ के कुमारपाल राजा के हाथों प्रतिष्ठा करवाई। बट जैसे ही वो सारा का सारा प्रतिष्ठा का काम पूरा हुआ, हेमचंद्र कलिकाल सर्वज्ञ हेमचंद्र आचार्य उस समय जो कुमारपाल राजा थे उनसे बोले कि प्रतिष्ठा में एक बहुत बड़ी गलती हुई और आज से छह महीने बाद मेरा कालधर्म होगा और एक साल के बाद तेरा। तो ये इससे हमें पता चलता है कि जो प्रतिष्ठा संबंधित जो भी अनुष्ठान होते हैं वो बहुत ही ध्यान से किए जाने चाहिए। तो ऐसा ही एक इंसिडेंट इस मंदिर के पीछे भी है। जो लक्ष्मी चंद जी सेठ थे वो उस समय इंडिया के सबसे बड़े कॉटन के व्यापारी थे। उनका एक बहुत बड़ा एम था कि वो भारत का सारा सोना खरीद ले। तो वो इंडिया के one of the richest families में थे। ऐसा माना जाता है कि एक समय था जब वाइस रॉय उनके घर पे गए और वाइस रॉय जब उनके घर पे गए तो पूरे रास्ते उन्होंने कारपेट बिछवाया था। उनके पास इतना पैसा था कि वो भारत के सबसे समृद्ध परिवारों में से एक थे। तो जब उन्होंने ये सुपार्श्वनाथ परमात्मा की प्रतिष्ठा कराने का समय आया, तब उनके गुरु थे श्री श्री विजय धर्मसूरी जी। उन्होंने मना करा कि मुहूर्त सही नहीं है, आप प्रतिष्ठा मत करवाओ। पर उन्होंने अपने गुरु की बात नहीं मानी। उन्होंने कहा कि परमात्मा की प्रतिष्ठा है तो प्रतिष्ठा कराने में क्या ही गलत हो सकता है। उन्होंने प्रतिष्ठा करवाई और उसी दिन शाम को उनका जो, उनका इतना बड़ा व्यापार था मुंबई के अंदर, उस समय जो मुंबई में वो सबसे बड़े व्यापारी थे पूरे कॉटन के, उस समय सोने का दाम इतना गिरा और रातों रात उनका जितना भी प्रॉपर्टी मुंबई में था वो सारा बिक गया। तो ये एक जो जैन इतिहास में ये एक ऐसा इंसिडेंट है जो हेमचंद्र आचार्य का जो इंसिडेंट हुआ प्रतिष्ठा संबंधित, ये उससे बहुत ज्यादा रिलेटेड है और ये हमें सिखाता है कि हमें कोई भी जिनालय से रिलेटेड जो भी काम है वो एज पर स्क्रिप्चर्स करना चाहिए, वो अपनी तरफ से हमें कुछ भी गलत नहीं करना चाहिए उसमें। दूसरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इस मंदिर के बारे में ये कि इस मंदिर में ज्ञान भंडार था। आज से कुछ वर्ष पहले तक इस मंदिर में एक बहुत समृद्ध ज्ञान भंडार था जिसके अंदर अराउंड चार हजार सोने की स्याही से हस्तलिखित ग्रंथ थे। और ये अपने आप में एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि उस समय स्थानकवासी साधु भी जो होते थे वो भी उस उसी ज्ञान भंडार से पढ़ते थे, क्योंकि इतना बड़ा ज्ञान भंडार आगरा के आसपास के किसी क्षेत्र में मौजूद नहीं था। तो इतना बड़ा ज्ञान भंडार आगरा में था और अभी ये ज्ञान भंडार एज it is मौजूद है। ये आगरा में नहीं, कोवाजी तीर्थ के अंदर श्री पद्म सागर सूरी जी महाराज साहब ने ज्ञान लक्ष्मी भंडार के नाम से इसको, ये सबसे बड़ा ज्ञान भंडार है कोवाजी तीर्थ का। जो कोवाजी आज Jain Dharma का ही नहीं पूरे विश्व में सबसे बड़ा इंस्क्रिप्शन इंस्क्रिप्शन का सोर्स है, जिसको गिनीज बुक्स में नाम है, तो उसका सबसे बड़ा ज्ञान भंडार आगरा के द्वारा डोनेटेड। तो ये दिखाता है कि कैसे जो अलग अलग परंपराएं हैं वो आगरा में साथ में रही। और अगर हम जो इंटेलेक्चुअल एविडेंसेस है उसके थ्रू भी देखें तो आगरा की जो एंटिक्विटी है वो बहुत ज्यादा है। आगरा का जो एसोसिएशन है अलग अलग अच्छों से वो बहुत ज्यादा है। उसके लिए हमारे पास एक दो नहीं बहुत सफिशिएंट एविडेंसेस मौजूद है हमारे पास आज भी। इसके बाद जो मैंने स्टार्टिंग में बोला था शौर्यपुर जी तीर्थ, सकल तीर्थ वंदना नाम के ग्रंथ में शौर्यपुर जी का वर्णन है। नेमिनाथ परमात्मा जो जो श्री कृष्ण के वासुदेव के चचेरे भाई थे, तो श्री कृष्ण वासुदेव बटेश्वर, जो उनका पैतृक गांव था वो बटेश्वर था। मथुरा उन्होंने बाद में मथुरा से रूल करा, पर जो उनके पिताजी थे वो वसुदेव, जो वो राजा बटेश्वर नाम के गांव के थे। तो बटेश्वर हिंदू परंपरा में इसीलिए बहुत विख्यात है क्योंकि वो भगवान शिव के भांजे का मंदिर है वहाँ पर और हिंदू परंपरा में भांजों को बहुत महत्व दिया जाता है। तो हिंदू परंपरा के अकॉर्डिंग वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दो फैक्ट्स के कारण, एक तो भगवान शिव का वहाँ पे मंदिर है, दूसरा श्री कृष्ण का पैतृक गाँव था वो। वहाँ से दो किलोमीटर अंदर जाकर शौर्यपुरी जो परमात्मा नेमीनाथ का पैतृक गाँव था, जहाँ के राजा समुद्र विजय जी उस समय थे। तो यहाँ पर परमात्मा का चवन कल्याणक हुआ माता शिवा देवी की कुक्षी में और उसके बाद प्रभु का जन्म कल्याणक हुआ। जो यहाँ पर ये आपको प्रतिमा दिख रही है, ये करीब 500 वर्ष प्राचीन है और हीर विजय सूरी जी महाराज साहब ने अकबर के समय में यहाँ की प्रतिष्ठा करी थी। पर मंदिर जीर्ण शीर्ण हो गया और समय के साथ में मंदिर में कुछ वास्तुशास्त्र के दोष थे तो आज से करीब दो साल पहले परम पूज्य आचार्य श्री पद्म सागर सूरी जी महाराज साहब ने मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया और श्री नेमी जीन महाप्रसाद नाम का एक मंदिर बनवाया। इस मंदिर की विशेषता ये है कि श्री नेमी जिन महाप्रसाद की परमात्मा नेमीनाथ का जो पहले मंदिर था, वो जो जन्म कल्याणक वाला मंदिर है, वो और चवन कल्याणक का मंदिर आमने सामने था। तो ये वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग ये सही नहीं था। तो अब दो मंदिर बनाए गए, चवन कल्याणक वाला मंदिर एक लोटस के शेप में है। तो वो चवन कल्याणक को डिपिक्ट करता है और जो जन्म कल्याणक का मंदिर है उसका नाम है श्री नेमी जन महाप्रसाद। तो जो सूरज की पहली किरण किरण जब गाँव में आती है तो परमात्मा के मस्तक से होते हुए वो चरणों तक जाती है। तो ये वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग, जैन आइकोनोग्राफी के अकॉर्डिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है। और दूसरा ये हमारे <clears throat> कल्याणक भूमि है, तो ये एक बहुत बड़ा तीर्थ है। लास्ट में मैं यहाँ पर स्थानकवासी सेक्ट का क्या एसोसिएशन आगरा से रहा उसके बारे में बात करूँगा। तो ये <clears throat> जो तीन पिक्स हैं, ये आगरा में रतन मुनि जैन समाधि पार्क है, ये उससे ली गई है। जो पहली पिक है, ये मेरी परदादी जी श्री साध्वी श्री चंपक माला जी महाराज की है, ये उनका समाधि स्थल है। वो आगरा में थानापति हुई और उनकी समाधि यहाँ पे बनाई गई। इसके अलावा आगरा में विजय मुनि जी, पृथ्वी चंद जी और अमर मुनि जी जैसे <clears throat> बड़े बड़े जो संत रहे, जो जिन्होंने देश के लिए और जिन्होंने जैन समाज के लिए बहुत काम करा, वो सारे आगरा के अंदर <coughs> उन सभी का स्थिरवास रहा। आचार्य जो उपाध्याय अमर मुनि जी थे, उनको इंदिरा गांधी ने अपने अपने हाथों से राष्ट्र संत की उपाधि दी, क्योंकि अमर मुनि जी महाराज साहब का जो जो इतिहास से लेकर जैन फिलोसफी पर जो उनकी राइटिंग्स थी, वो आगरा से लेकर बेंगलुरु तक गई और तब जाकर जितने भी उस समय के इंटेलेक्चुअल्स थे सबने उसको पढ़ा और उनको कवि कवि रत्न की उपाधि मिली और उनके साहित्य को पढ़ के उनको डायलेक्ट की उपाधि दी गई आगरा यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो जो वीरायतन आज देश विदेश में मानवता का काम कर रहा है, उसकी नींव भी आगरा में पड़ी। तो अमर मुनि जी, पृथ्वी चंद जी और विजय मुनि जी, इन तीनों का आगरा में बहुत बड़ा योगदान रहा। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, अमर मुनि जी की जो लेखन शैली है वो बहुत मधुर है। वो मतलब किसी के बारे में कुछ आपको उसमें गलत नहीं मिलेगा, वो बहुत ही एक मधुर भाषा में लिखते हैं। पर जो उनके शिष्य थे पृथ्वी चंद जी, उनकी बहुत ही तार तार करने वाली लेखनी है, वो वो चीज़ों को बहुत ही एग्जैक्टली लिखते हैं। तो ये बहुत सारी चीजें मिलेंगी कि ज्ञान भंडार भी आगरा में बहुत सारे रहे और बहुत सारे इंटेलेक्चुअल लोगों ने जो हमारे आचार्य रहे उन्होंने आगरा में रह के बहुत कुछ करा। जो तीसरी समाधि है ये रतन मुनि जी महाराज साहब की है। ये समाधि इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा इतिहास आगरा में घटित हुआ। आगरा में एक पूरी एक एरिया है जिसका नाम है लोहा मंडी। तो उस समय वहाँ पर <coughs> लोहे का काम होता था और कई सारे अजैन परिवार थे। तो रत्न मुनि जी महाराज साहब वहाँ पर जब गए तो लोग उनके कांटेक्ट में आए और उस समय ऐसा हुआ कि उनके कांटेक्ट में जो लोग आए उनका व्यापार एकदम लोहे के दाम सोने की तरह बढ़ गए। तो ऐसा मतलब हमें लेख लेख मिलते कि लोहे के दाम सोने की तरह बढ़े और वो लोग इतने इन्फ्लुएंस हुए गुरुदेव की साधना से। और जो गुरुदेव का क्योंकि एक बात होती है कि जो जैन साधु हैं वो निग्रंथ है, वो अपने साथ में कोई भी चीज नहीं रख सकते, वो परिग्रह नहीं रख सकते, तो कोई उनको सोना दे चांदी दे उनको नहीं मतलब। तो जो उनका एक व्यक्तित्व था, किसी से कोई मतलब नहीं, साधना में लीन रहना, उनसे वो इतने ज्यादा इन्फ्लुएंस हुए कि करीब 400 परिवार एक साथ जैन बन गए। और ये रत्न मुनि जी ने उस समय आगरा में एक नया इतिहास क्रिएट करा। दूसरा स्थानकवासी परंपरा के अकॉर्डिंग अगर देखें तो स्थानकवासी सेक्ट को अराउंड फिफ्टीन सेंचुरी में लोकाशाह जी ने फॉर्म करा और साध्वी सूर्या जी ने जो लोकाशाह जी के ऊपर स्टडी करी तो साध्वी डॉक्टर सूर्या जी लिखते हैं कि लोकाशाह जी एक समय आगरा भी आए थे। उन्होंने जब ये नया सेक्ट बनाया, यति परंपरा के विरुद्ध ये सेक्ट बनाया गया, तो उनसे उनके करीब 111 फॉलोअर्स स्टार्टिंग में हुए। तब उन लोगों ने उनसे विनती करी, अगर आप चाहते हो ये सेक्ट और आगे बढ़े तो आपको खुद को एक साधु बन जाना चाहिए। तो वो साधु मार्गी बने और वो बिहार करते हुए उस समय आगरा के क्षेत्र में भी आए। तो इसीलिए स्थानकवासी परंपरा से भी ये शहर इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद अगर हम दिगंबर परंपरा की बात करें तो दिगंबर परंपरा का इतिहास इतने ज्यादा हमें पुरातत्व जो हम कह सकते हैं इतने ज्यादा पुराने जिनालय नहीं मिलते। हाँ, बहुत सारे हेरिटेज साइट्स हैं, बट जो शोरीपुर का मंदिर है वो भी नया है। इसके पीछे मेन रीजन ये है कि जो मुगलों का समय था उसमें दिगंबर साधुओं की दीक्षा पर रोक लगी हुई थी। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन रहा कि दिगंबर परंपरा का इतना समृद्ध इतिहास आगरा में नहीं मिलता। पर फिर भी जो दिगंबर परंपरा है उसके अकॉर्डिंग जो आगरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर है। आज दिगंबरों का एक सबसे बड़ा सेक्ट है तेरापंथी, आचार्य श्री विद्यासागर जी उनके गुरु हैं। वो सबसे बड़ा रिफॉर्मिस्ट सेक्ट रहा जैन धर्म का भी और दिगंबर संप्रदाय का भी। तो वो सेक्ट के जो मेन फाउंडर थे वो बनारसी लाल जी, वो आगरा के थे। वो ग्वालियर के मर्चेंट थे, एक श्रीमाली बिजनेसमैन थे और वो कभी बहुत अच्छे थे। तो उस समय ऐसा माना जाता है कि वो श्रीमाल थे तो हो सकता है वो खरतरगच्छ के रहे हों, पर उन्होंने जब ये शास्त्र पढ़े तो वो दिगंबर संप्रदाय में उनको लगा कि ये जो भट्टारक परंपरा है ये कहीं ना कहीं शिथिलाचारी है, तो हमें इसके विरुद्ध जो एक्चुअल परमात्मा ने जो धर्म बताया, जो षडागम के द्वारा जो धर्म प्रतिपादित है, हमें उसको फॉलो करना चाहिए। तो जब उन्होंने ये सब पढ़ा तब उन्होंने एक नया सेक्ट बनाया। तो कुछ अलग अलग हमें इसमें भी रेफरेंसेस मिलते हैं। कुछ लोगों का मानना है तेरापंथी नाम बाद में दिया गया, सांगानेर के अंदर तेरापंथी नाम दिया। जो सांगानेर में तेरह लोगों ने एक नए मंदिर की आ, मंदिर की प्रतिष्ठा करवाई और उन तेरह लोगों के नाम से तेरापंथी हुए। कुछ लोग कहते हैं कि जो ओरिजिनली बीस पंथी सेक्ट था उससे तेरह पॉइंट्स में ये लोग डिफर करते थे, तो वो तेरह पॉइंट्स के कारण इनको तेरापंथी बोलते हैं। तो फॉर्मलाइज अगर हम इस सेक्ट को फॉर्मलाइज करने की बात करें वो सांगानेर में हुआ, बट जो तेरापंथी सेक्ट है जो आज दिगंबर संप्रदाय का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्ट भी है और सबसे बड़ा सेक्ट है, जो आज सबसे ज्यादा काम कर रहा है दिगंबर जो संप्रदाय है उसको प्रोटेक्ट करने का, उसकी हेरिटेज साइट्स को संभालने का, आचार्य श्री विद्यासागर जी के अंडर में वो आगरा में फॉर्म हुआ, या फिर उसको जो फॉर्मेशन के बीच थे वो आगरा में बनारसी लाल जी ने डाले।
इसीलिए जो शौर्यपुरी है मथुरा में श्री जम्बू स्वामी जो अंतिम केवली हुए सारे के, उनका जो मोक्ष जो गए, उनका जो निर्वाण हुआ वो भी मथुरा से हुआ। मथुरा में श्वेतांबर जैन एक ही मंदिर आज मौजूद है, श्री कल्पद्रुम पार्श्वनाथ भगवान का मंदिर, जो 1400 साल प्राचीन है। पर दिगंबर संप्रदाय के काफी सारे जिनालय हैं और उसमें अगर सबसे एंटीक एक जो हम प्लेस देखें, हेरिटेज साइट देखें, वो है श्री जम्बू स्वामी का निर्वाण स्थल, जिसको चौरासी के नाम से जाना जाता है। तो आगरा, मथुरा, शौर्यपुरी, ये तीनों श्वेतांबर दिगंबर तीनों के लिए मान्य एक क्षेत्र रहे। ज्योग्राफिकली भी इसके रीजंस हम देख सकते हैं, या फिर हमारे आचार्यों ने जो कंट्रीब्यूशन उस समय करे उसके रिस्पेक्ट में भी हम इसको देख सकते हैं। बट ये बहुत इंपॉर्टेंट रहा। हाँ, ऐसा कह सकते हैं कि हमें कुछ कहीं ना कहीं आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस आज कुछ कम है दिगंबर संप्रदाय के, पर हो सकता है जैसा फतेहपुर सीकरी के अंदर अभी रिसेंटली जब टीलिया का एक्सकेवेशन हुआ तब वहां पर पूरा एक दिगंबर आइडल्स मिले, सरस्वती माता की प्रतिमा मिली। तो ऐसा हो सकता है एक नया डायरेक्शन मिले हमारी जो जैनोलॉजी की एंटिक्विटी की रिसर्च है उसको आगरा से, क्योंकि इससे दो डिफरेंट चीजें प्रूव होती हैं। पहली ये कि दिगंबर श्वेतांबर एग्जिस्ट एग्जिस्ट साथ में करते थे, पर जब मथुरा में सरस्वती माता की प्रतिमा मिली तो उससे ये भी पता चलता है कि जो अधिष्ठायक देव देवी हैं उनकी पूजा कहीं ना कहीं कम थी, पर पहले भी थी। तो ऐसा हो सकता है कि जब हमें आगे और एक्सकेवेशंस हो या और रिसर्च करी जाए और हमें एविडेंसेस मिले तो बिल्कुल एक नए फ्रेश एविडेंस मिले और एक फ्रेश आउटलुक मिले जो जैनोलॉजी की एंटिक्विटी की रिसर्च है उसको आगरा से। तो at the end I would just like to urge कि जब भी आप आगरा आए तो ये जो हमारी हेरिटेज साइट्स हैं इनको दर्शन करें, इनको एक बार देखें कि सिर्फ हिस्ट्री के मामले में ही नहीं, आर्ट के मामले में मंदिर गुर्जर प्रतिहार शैली में भी मंदिर है, कुछ मंदिर जो पेट्रा ड्यूरा में है, रेड सैंडस्टोन से बने हुए उपाश्रय भी आगरा में है। तो इन सबको हम एक बार देखें, इन सबको प्रोटेक्ट करें, क्योंकि अगर हम इनको प्रोटेक्ट नहीं करेंगे तो कोई और इनको क्लेम करेगा, जैसा कि दो जिनालयों में आगरा में ऑलरेडी हो चुका है। तो इसीलिए हम जब भी आगरा आए तो इन सारी जगहों पर जरूर जाएं और दूसरों को भी प्रेरित करें यहाँ जाने के लिए।
जी जी श्रेयांश भाई, थैंक यू सो मच. इतना ब्यूटीफुल आपने ये प्रेजेंटेशन और इतनी डिटेल जानकारी, बहुत ही सुपर प्रेजेंटेशन था। अब मैं uh, सभी श्रोतागण से कहना चाहूंगा, आपको अगर कोई भी प्रश्न है तो आप क्यू एन ए में या चैट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। मेरे पास कुछ प्रश्न आए हैं, उसमें से आ, मैं कुछ प्रश्न लूंगा, आ, जिसके अंदर पहला प्रश्न आया है श्रेयांश जी, आध्यात्म आध्यात्म की क्रांति ने जैन धर्म की दिगंबरा दिगंबर परंपरा को जिस तरह प्रभावित किया, उसका असर आज भी पूरे उत्तर भारत में देखने को मिलता है। यह आध्यात्मिक क्रांति क्या थी और इससे जुड़े लोगों के बारे में हमें कुछ बताइए।
जी, तो जैसा मैंने अभी एंड में बताया, बनारसी लाल जी ने तेरापंथी सेक्ट फॉर्म करा। उस समय दिगंबर संप्रदाय में क्योंकि मुनि दीक्षा नहीं हो रही थी, तो भट्टारक जो होते हैं, जैसे श्वेतांबर सेक्ट में यति होते हैं, ऐसे दिगंबर संप्रदाय में भट्टारक होते हैं। सत्य, अहिंसा, ब्रह्मचर्य, अचौर्य, ये चार परि चार महाव्रत उनके रहते हैं, पर वो परिग्रह रख सकते हैं, वो मंदिर की मैनेजमेंट को देख सकते हैं। पर एक जो साधु है, चाहे वो श्वेतांबर साधु हो या दिगंबर, वो निग्रंथ है, वो मंदिर की मैनेजमेंट में या किसी भी ऐसे चीज में वो परिग्रह नहीं रख सकते, वो उपाधि नहीं रख सकते इस तरीके की, वो ट्रस्टी नहीं बन सकते मंदिर के। तो उस समय एक ऐसा हुआ कि जो भट्टारक हैं उनका बोलबाला बढ़ गया, तो कहीं ना कहीं जो मूल परंपरा थी हम उससे दूर जा रहे थे। तो जो तेरा बनारसी लाल जी थे उनको लगा कि जो ये दूध से अभिषेक होता है या जो रात को हम अनुष्ठान कर रहे हैं, ये सारी चीजें गलत हैं। जो षडागम है, हमें अहिंसा को ही ऊपर मानना चाहिए। हमें जो एक्चुअल परमात्मा का दिखाया हुआ जो पथ है, जो कुंद कुंद आचार्य का के जो आगम है, उसके अनुरूप ही चलना चाहिए। उनको ये लगा और वो एक बहुत बड़ी क्रांति लाए, जो शिथिलाचार था उसको दूर करा और तेरापंथी सेक्ट जो परमात्मा के मार्ग पर चले और जो षडागम को एज it is follow करे, उसको उन्होंने फॉर्म करा। तो ये क्रांति इसीलिए भी जरूरी थी कि आज तक हमें इसका जो हम कह सकते हैं रिजल्ट, एक पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलता है कहीं ना कहीं शिथिलाचार के विरुद्ध। और इसी क्रांति को अगर हम श्वेतांबर पर्सपेक्टिव में देखें तो आत्माराम जी महाराज साहब इस समय जो इस समय के सबसे बड़े रिफॉर्मर हुए, उनसे पहले लोकाशाह जी रिफॉर्मर रहे, भिक्षु स्वामी रहे, लोकाशाह जी तो आगरा आए थे, पर रिसेंटली अगर देखें हम जो प्री इंडिपेंडेंस टाइम था, उस समय जब यति परंपरा बहुत ज्यादा तपागच्छ में थी, आज के समय में तपागच्छ सबसे बड़ा मोनास्टिक ऑर्डर है, सबसे ज्यादा साधु साध्वी तपागच्छ में है, सबसे ज्यादा मंदिर तपागच्छ के अंडर में है। पर उस समय यतियों का इतना ज्यादा बोलबाला हो गया था कि आत्माराम जी महाराज साहब ने उस समय आगरा से वो क्रांति करी। आगरा में उनके दो चतुर्मास हुए, उन्होंने आगरा में एक मंडल भी फॉर्म करा जो अभी तक ग्रंथों को प्रकाशित करता है। तो आगरा में दो चतुर्मास उनके हुए और आगरा में उन्होंने यति परंपरा के विरुद्ध जो हम कह सकते हैं एक नया रिफॉर्मेशन वो लेके आया और जो परमात्मा का एग्जैक्ट समझ आ रही थी उसको फॉलो करना उन्होंने शुरू करा। तो इसीलिए आगरा दोनों पर्सपेक्टिव में देखें, रिफॉर्म की दृष्टि से भी बहुत इंपॉर्टेंट रहा, चाहे वो दिगंबर रहे हो या श्वेतांबर।
जी जी जी। आ, और एक दूसरा प्रश्न आया है बारे में जनरली ऐसी छवि है कि उन्होंने हिंदू और जैन अनुयायी और मंदिरों को सदा ही क्षतिग्रस्त किया है। सो, आगरा का इतिहास जब हमने देखा और आपने बताया तभी कुछ एक्सेप्शन नजर आते हैं, इसके ऊपर आपके क्या विचार है?
आप, आप एक बार क्वेश्चन के स्टार्टिंग पार्ट रिपीट कर दीजिए, कुछ कनेक्शन प्रॉब्लम।
यूजुअली मुगल बादशाहों की हम बात करते हैं तो हमें जनरली ऐसे
अच्छा, हाँ जी, वो उसके पीछे भी एक कारण रहा।
हिंदू और जैन, हाँ।
हाँ, उसके पीछे एक कारण ये रहा कि जो मुगल बादशाह थे वो भी क्रूर थे। अगर हम देखें हीरविजय सूरी जी के आने से पहले अकबर इतना ज्यादा प्रतिबोधित नहीं था, अकबर इतना अच्छा नहीं था, या फिर जो जहांगीर था उसने भी समय समय पर ऑर्डर दिए परमात्मा की प्रतिमाओं को नष्ट करने के लिए या हिंदू जैन साइड, जो थी उनको नष्ट करने के लिए। पर ये हमारे आचार्यों का, ये हमारे श्रावक श्राविकाओं का, और आचार्यों से भी ज्यादा ये तो चंपा श्राविका जो एक फीमेल थी, ये दिखाता है कि जैन धर्म में एक लेडी की क्या इज्जत है कि उसने एक मुगल बादशाह को कन्वर्ट कर दिया। तो ये लोगों का के प्रयत्न का नतीजा था कि उस समय ये चेंज आया। नहीं तो जो मुगल थे वो भी पहले दूसरे बादशाहों की तरह थे और बाद में उन्होंने कई ऐसे काम कुकृत्य करे, उन्होंने नष्ट भी करवाया, बट अकबर एक एक्सेप्शन रहा और जहांगीर भी थोड़ा लिबरल रहा, क्योंकि उस समय कल्याण सागर जी और युग प्रधान श्री जिनचंद्र सूरी जी का वो समय था और वो आगरा में उस समय विद्यमान थे, इसीलिए।
जी जी श्रेयांश जी, बहुत ही सुंदर मीन्स हमारे यही कुछ प्रश्न, बाकी तो आपने प्रश्न छोड़े ही नहीं, आपने जिस तरह प्रेजेंटेशन कवर किया उसमें छोटी सी छोटी डिटेल को डालने की कोशिश की और बहुत ही सुंदर आपने प्रस्तुति आज हमारे समक्ष दी। और आ, मैं सबको कहना चाहता हूँ कि Jain Talks पे आ, हमारे Shreyansh Jain वो यंगेस्ट स्पीकर है, मीन्स अब तक 150 से भी अधिक विद्वान Jain Talks की इस मंच के ऊपर आके गए और आज आगरा से श्रेयांश जी जुड़े, वो सबसे यंग स्पीकर Jain Talks पे रहे। सो Jain Talks की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद उनका कि उन्होंने इतना टाइम निकाला और फोटोग्राफी की पूरा प्रेजेंटेशन बनाया Jain Talks के ऊपर लोगों को अवेयर करने के लिए, क्योंकि यहाँ जितने भी श्रोता जुड़े हैं उन्होंने भी ये देखा होगा कि हम आगरा सिटी का नाम सुनते ही हमें ताजमहल ही दिखता है, हम लोग कभी दूसरी जगह के बारे में सोचते भी नहीं, हमारे जो धार्मिक प्लेसेस है उसके बारे में भी नहीं सोचते। पर आज ये जो प्रेजेंटेशन हमें मिला उससे हमें जानकारी मिली कि कितने सारे ऐसे क्षेत्र है आगरा के अंदर जो जैन अनुयायियों से बिलोंग करते हैं। और जिस तरह आपने वो जो कार्विंग बताई कि भगवान की जो वेदी बनी हुई है और उसके अंदर जो माइन्यूट कार्विंग है, और आपने कहा कि ताजमहल की कार्विंग से भी आपको बेहतर और डिटेल कार्विंग वहां देखने मिल सकती है। तो मैं सभी से अनुरोध करना चाहूंगा कि आप जब भी जाए तो आगरा जरूर विजिट करिए। और हमारे श्रेयांश भाई तो है ही आगरा में, आपको कोई भी हेल्प चाहिए तो श्रेयांश भाई आगरा में है ही और वो आपको पूरा असिस्ट करेंगे। धन्यवाद करता हूँ श्रेयांश टीम की ओर से।
जय श्री।
और हाँ यस, एक एक आ, आया है, can you please show all all Jain all names, तो वो आपको मिल जाएगा। मीन्स श्रेयांश भाई हमारे साथ शेयर कर लेंगे, तो जिसे भी चाहिए वो ग्रुप एडमिन से कांटेक्ट करिए, उनके थ्रू आपको मिल जाएगा। मैं श्रेयांश भाई से कह के पूरा वो सो मच। तो इसी के साथ आज के सेशन को विराम देते हैं और विराम देने से पहले जगत के सभी जीवों का कल्याण हो, जगत के सभी जीवों का मंगल हो, जगत के सभी जीव हमारे मित्र हैं, कोई भी हमारा वैरी नहीं है, इस भावना से प्रार्थना। અણુ પરમાણુ શિવ બની જાઓ, આખા વિશ્વનું મંગલ થાઓ, સર્વે જીવો મોક્ષે જાઓ. ખામેમી સવ્વ જીવે સવ્વે જીવા ખમંતુ મે, મિત્તિ મે સવ્વ ભુવેસુ વૈરમ મજ્જન કેણૈ, સર્વથા સૌ સુખી થાઓ, પાપના કોઈ આચરો, રાગ દ્વેષથી મુક્ત બનીને સમતા સૌ સમાચરો.